छपरा के बाद अब सिवान में भी जहरीली सराब का कहर्ब देखने को मिल रहा है यहाँ पर चौकिदार समेत कुल पाँच लोग की जहरीली सराब के वज़़े से मौत हो गई है छपरा में जहरीली सराब से मरने वालों की संख्या में लगातार बड़ोतरी हो रही है इसी भी सिवान में भी जहरीली सराब से मौत का मामला सामने आया है सिवान में अब तक 5 लोग की जहरीली सराब पीने से मौत हो गई है जहरीली सराब से एक चोकेदार समेट 5 लोग की मौत से प्रसासन में हड़कम मच गया है पूरा मामला सिवान जिले के भगवानपूर थाना छेतर के ब्रहमस्थान गाओं का है जहां सराप से मरने वालों में से एक व्यक्ति का उसके परजनों ने अंतिन संसकार भी कर दिया है मिर्तकों की पहचान ब्रहमस्तान गाउं के वाड 14 निवासी चोकिदार अवद माजी, फुलेना माजी के पुत्र अमीर माजी, बलिराम यादो के पुत्र संभु यादो, स्वर्गिय धूरी राय के पुत्र, महेश राय और रामोध्याय पंडित के पुत्र, राजिंदर माजी और चोकिदार अवध माजी को परिजनों ने बहतर इलाज के लिए गोरखपूर के एक अस्पताल में भरती कराया था अवध माजी की मौत इलाज के करम में गोरखपूर में ही हो गई वहीं महेसराई के मिर्टू घर पर ही हो गई थी जिसके बाद परजनों ने आनन फानन में उसका दास अंसकार कर दिया मिरतक स्वंभू यादों के परजनों ने बताया कि गाउं में ही सराब बेचने का काम किया जाता है भाई ने बुधवार की शाम शराब पी थी गुरुवार दिन तक विल्कुल ठीक थे रात में अच्छे से खाना खाकर वो सो गए जिसके बाद सुक्रवार की सुबह जब उठे तो कहा कि उन्हें कुछ दिखाई नहीं दे रहा पूरे सरीर और सिर में दर्द की बात कहने लगे जिसके बाद उन्हें परिजनों ने भगवानपूर स्वासकेंदर में भरती कराया जहां से उन्हें सदरस्पताल रिफर कर दिया गया यहाने के बाद उनकी मौत हो गई मतलब पॉंट्सो का दिन पी कराये थे ठीक है और खाना उना खाये उस समय भी और रेकार ठीक थे ठीक है और आज मतलब सुबह बोल रहा है कि मेरे आच से दिखाई नहीं दे रहा है उसके बाद मैं बोल रहा है। दिसके बोल रहा है कि सर में दर्ड हो रहा है पिर बोलन प्राय में दर्ड हो भाधह ने जमसमुने पर 20 और requirements पीने के वज़ा से हुआ है दारुपिया है यह मेरा बड़े पापा का भाई क्या काम करते हैं ताइस का क्या है संभु यादो बली रहे बर्मस्थान भगवान पुर्था है उनका भाई है हम चचेरा भाई गविए रेकुछ ढ miedo-पिट्रमस पूपिए हम उसमें सराब बहुत बीगता है अदमी मतलब वह यक अदमी में और इसके बाद एक अदमी शा कि गुरफपूल में भरते हैं। और फिए गाव में कोई? नहीं अभी लिए। इचए आदमी का मौत है। गुरफपूल में किया नाम है? उनका आवध माजीना में। जो किना रहा है? वो बर्मापास्तान के ही है। और ये अदमी भर्मापास्तान के ही। वो ह्यादा नाव उनका Ameer माझी ए और जिफुरा एक न महेश। विया ना नाव? कि अंदिंस्कार हो गयाएख उब कि इक liberty हगा है महेश्याद उनके पित्ता का नाव ना भ। तो सारे लोग एक ही साहत व्हाहेते हैं, याओ में आज़ो के दोकान से लेकर पीए थे कोई बेज़ता है ना अब ये नहीं बता सकते हैं नहीं नहीं रेगुलर नहीं पीदे कभी काल प्रूंग जहरेली सराप्तिने समोथ हुआ, मैंने हाँ चार लोगों को हुआ है, अभी जिनको आप सदा स्पिताल में लेका हैं, उनका क्या नाला है? आप आओध मांजी, पिता का नाम बनार सी मांजी, वो चकुदार है वो चकुदार है जहीं हैं, बहुत है किसी कही लाज और तहीं है, कहा कहा चल राज लाज? अभी तरही तो पूल च्राइगा है, अभी तो फूल चारव पीने से हुई है? यह जब लोगों कि सराप दिखता कुछ नहीं बता है कौन सा जारू था अब यह नहीं बता पाएंगा हम के गूल आज करें नो इसा पता ना पोटली में क्या सब लोग बांद बांद के बेच रहे सब जगा तो गाव में कुला बिगता है तो बर्मस्तान बजार पर दिखता है परसासन का इसमें तम मेरे ख्या पिरोशनी गई पीट में दर्द हुआ फिरम वहां से लगे कहा अपना बागवान पू सदर में फिर वहां देखा फिर वहां से ओलो यहां का रेफर की है यहां आते ही मतलम उनके बत हो गया इराज के दौन हो चुका है अभी तो यह का हुए बात कि लोग अभी नहीं हुआ मैं अज्याला लोग में ढूलो जी जू लू इसी चार लोग मेस अभी नहीं हुआते है मैं अशोक कुमारा तब मास्थाम भावान पूलो चाह अफिर लोग कुमारा थो गई है उत्ब अंटे